यह है आपका अपना चैनल my portal. साथी olympiad सत्र 24-25 के लिए बच्चों के ऑनलाइन पंजीयन R S K M P dot in portal पर प्रारंभ हो गए हैं। रजिस्ट्रेशन की क्या प्रक्रिया होगी, किस तरह से बच्चों को हम रजिस्ट्रेशन करेंगे, कितने बच्चे हमें किस किस कक्षा के किस विषय के सिलेक्ट करना है, इन सब के बारे में हम आगे आज की वीडियो में चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि registration R S K M P dot in portal पर होगा। ये हमारा परिचित पोर्टल है और इस पर हमने बहुत सारे EXAMINATION के साथ साथ अन्य कार्य भी संपादित किए हैं। बच्चों के रजिस्ट्रेशन 25 जुलाई से 20 अगस्त के मध्य आप कर सकते हैं। कैसे करेंगे हम ऑनलाइन पोर्टल पर चलकर आपको बताते हैं। आगे चलने से पहले हम देख लेते हैं Rajya Shiksha Kendra के पत्र को, जिसमें olympiad के संबंध में विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। इस संबंध में जो पत्र है 18 जुलाई का, पत्र क्रमांक 1535 के माध्यम से, और इसमें विस्तृत निर्देश olympiad 24-25 के आयोजन के संबंध में दिए गए हैं। पत्र बहुत विस्तृत है, 7 पृष्ठ का है। आप इसको डाउनलोड करके अक्षरशः पढ़ेंगे तो आपको प्रतियोगिता के बारे में सब कुछ समझ आ जाएगा। पत्र में आगे लिखा हुआ है कि olympiad में सहभागिता हेतु पंजीयन online portal R S K M P के माध्यम से 25 जुलाई से 20 अगस्त 24 के मध्य होंगे। किस तरह के कितने विद्यार्थियों का पंजीयन करना है इस बारे में भी निर्देश दिए गए हैं, इनको भी हम देख लेते हैं। पत्र में प्राथमिक विद्यालय के लिए जो संख्या निर्धारित की है वो देख लेते हैं। कक्षा 2 और कक्षा 3 के लिए जो विषय निर्धारित किए हैं वो हिंदी, अंग्रेजी और गणित हैं। कक्षा 2 से 3 बच्चे और कक्षा 3 से 3 बच्चे, इस तरह से आपको ऑनलाइन पोर्टल पर इन बच्चों को पंजीयन करना है। इसी तरह से कक्षा 4 के लिए और कक्षा 5 के लिए जो विषय हैं वो हैं हिंदी, अंग्रेजी, गणित और एक अतिरिक्त विषय जो यहाँ पर जोड़ा गया है वो है पर्यावरण अध्ययन। और बच्चों की संख्या यहाँ भी 3 और 3 दोनों कक्षाओं के लिए दी गई है। इस तरह से अगर हम बात करें, एक प्राथमिक विद्यालय से 12 बच्चे आपको पोर्टल पर पंजीयन करना है और ये बच्चे जन शिक्षा केंद्र स्तरीय प्रतियोगिता में सम्मिलित होंगे। इसी तरह से माध्यमिक विद्यालय की अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्राइटेरिया नामांकन के हिसाब से तय किया गया है। विषय है हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, विज्ञान, गणित और सामाजिक विज्ञान, और इन छह विषय के लिए भी संख्या निर्धारित की गई है। अगर किसी माध्यमिक विद्यालय का नामांकन 1 से 20 के बीच में होता है तब आपको कक्षा 6 के लिए 3 बच्चे, कक्षा 7 के लिए 3 बच्चे और कक्षा 8 के लिए 3 बच्चे सिलेक्ट करना है। इस तरह से कुल नामांकन एक विद्यालय का 9 हो जाएगा। अगर माध्यमिक शाला में नामांकन 21 से 40 के बीच में आता है तो प्रत्येक कक्षा से 4-4 बच्चे, 41 से 80 के बीच में नामांकन होता है तो प्रत्येक कक्षा से 7-7 बच्चे। अगर नामांकन 81 से 150 के बीच में है तो प्रत्येक कक्षा से 8 बच्चे नामांकन एक सौ इक्यावन से 500 के बीच में है तो प्रत्येक कक्षा से 10 बच्चे। इस तरह से प्रत्येक कक्षा के बच्चों का अगर कुल योग किया जाए तो ये सहभागिता जन शिक्षा केंद्र स्तर पर होगी। इसी संख्या के हिसाब से आपको PORTAL पर सत्यापन करना है और ये भी सुनिश्चित करना है कि जिन बच्चों का आपने सत्यापन किया है वो जन शिक्षा केंद्र स्तरीय प्रतियोगिता में सहभागिता भी कर लें। अब हम देख लेते हैं रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया, किस तरह से रजिस्ट्रेशन करेंगे और कौन सा PORTAL रजिस्ट्रेशन के लिए हमारे लिए उपयुक्त है, तय किया गया है। वेरिफिकेशन करने के लिए आपको जाना होगा RSKMP.in portal पर। किसी भी ब्राउज़र में आप इस साइट को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह की स्क्रीन आपको दिखाई देगी। यहाँ पर शाला प्रभारी को अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड एंटर करना है। इसके बाद गवर्नमेंट सेलेक्ट करना है। गवर्नमेंट सेलेक्ट करने के बाद कैप्चा एंटर करने के बाद हम लॉगिन कर देंगे। लॉगिन हो जाने के बाद कुछ इस तरह से ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है olympiad का और इस olympiad वाले ऑप्शन में आपको मिलेगा स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन ऑप्शन। इस ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने रजिस्ट्रेशन की विंडोज़ ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप देखेंगे olympiad 24-25 स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन आपको लिखा हुआ मिलेगा। जिस भी स्कूल हेड अपने लॉगिन से एंटर करेंगे उस स्कूल का डाइस कोड यहाँ पर लिखा हुआ आएगा और इसके बाद यहाँ पर क्लासेस आपको मिलेंगी। जैसे कि आप सभी जानते हैं olympiad Class 2 से लेके क्लास 8 तक के लिए है, इसलिए इस ऑप्शन में उन सभी क्लासों को सिलेक्ट करने का ऑप्शन दिया गया है। क्लास सिलेक्ट कर लेंगे, इसके बाद आपको शो बटन क्लिक करना है। जैसे ही आप शो बटन क्लिक करेंगे पूरी लिस्ट दिखाई देगी। आप कक्षा 2 में जितने भी बच्चे मैप होंगे अब वो आपको यहाँ दिखने लगेंगे। जैसा कि Rajya Shiksha Kendra का निर्देश है, एक बार उसके अनुसार आप देख लीजिए इस कक्षा से आपको कितने बच्चों को संकुल स्तर तक भेजना है, उनको आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। उदाहरण के स्वरूप हम पहले वाले बच्चे के लास्ट में एक्शन बटन पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर क्लिक करने के बाद कुछ सामान्य सी इन्फॉर्मेशन आपके द्वारा यहाँ पर पूछी जाएगी और इस इन्फॉर्मेशन को अपडेट करने के बाद आप यहाँ पर नॉमिनेट बटन दबाएँगे तो ये बच्चा olympiad के लिए नॉमिनेट हो जाएगा। और जैसे ही बच्चा वेरीफाइड होगा तो उस बच्चे के नाम के सामने ग्रीन कलर की लाइन आ जाएगी। इस तरह से आपको जो लक्ष्य Rajya Shiksha Kendra द्वारा दिया गया है अपने विद्यालय के लिए, उसके अनुरूप बच्चों का सत्यापन करना है, जन शिक्षा केंद्र की सहभागिता भी सुनिश्चित करना है। इसके अलावा अगर आपके लॉगिन पर बच्चे प्रदर्शित नहीं होते हैं या पूरे बच्चे दिखाई नहीं देते हैं तो यहाँ पर आपको एक अलग प्रोसेस करने की आवश्यकता होगी। इसके लिए एक ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है, एक फैसिलिटीज़ दी है student data synchronise with Shiksha portal. यहाँ पर ये ऑप्शन शाला की मैपिंग से सारे बच्चों को यहाँ पर दिखाने लगेगा। अगर फिर भी कोई बच्चा छूटा है, उस बच्चे की मैपिंग नहीं है, तो पहले उस बच्चे की मैपिंग कर लीजिए और इसके बाद इस बटन का, सिंक्रोनाइज बटन का उपयोग आप यहाँ पर कर सकते हैं। उम्मीद है आप ये सारी प्रोसेस समझ गए होंगे। फिर भी मन में कुछ डाउट है, कुछ शंका है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स पर जाके ज़रूर कमेंट कीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।